बिसमिल्यार हमारा रहे में इस lecture के अंदर हम देखेंगे किस तरीके से आप अपना पहला neural network जो है उसे create कर सकते हैं There are many things in neural network जो हमने पिछले दिनों types भी देखी neural networks और neural networks को different तरीके से हमने बना के भी देख रहा कि किस तरीके से हमारा in writing हम neural network को बना सकते हैं आज के इस lecture के अंदर हम coding को use करेंगे और neural network को हम design करेंगे मेरी आवाज आपको आ रही होगी आपने comment section में neural network को type करना है ताके सभी लोग जो हैं वो neural network की इस एक lecture को गोर से सुन सकें और उनको समझ लग जाए कि हम neural network को discuss कर रहे हैं अगर आपने like नहीं किया तो वो भी कर दें, share नहीं किया वो भी कर दें, subscribe नहीं किया इस चैनल को तो वो भी कर दें times है कि यह बगार हम अपनी slides के उपर पहले चलते हैं पहले हम theory देखेंगे फिर हम practical की तरफ move करेंगे मेरी screen आपके सामने अभी share हो जाती है and now you can see my screen यहां पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास how to create your first neural network इसके उपर हम आज बात करने वाले हैं और how to create your first neural network जो है यह basically आपके सामने हाजिर है अब होता क्या है, जब भी कभी आप अपना पहला neural network बनाने जाते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से चीज़ें जो हैं वो आ रही होती है अब मैं आपके सामने neural network के main steps बताऊंगा कि कितने main steps है and how you can actually create a nice neural network तो अगर मैं इसको बोलूँ कि हमारे पास 10 neural network के main steps है जब आप neural network को बनाना चाहते हैं सबसे पहला step जनावेवला आपके पास है कि आपने tensorflow को install करना है और हम tensorflow library को use करेगे ही अपना आज का जो neural network है उसे बनाने वाले यह आपको पिछला task दिया गया था हमें से काफी लोग उने से install कर लिया होगा अगर किसी ने install ने किया तो उनसे मेरी request है कि पहले से install करें and then come back to this lecture फिर उसके बाद आपने क्या करना है आपने install करने के बाद अगर आपके पास GPU की capacity मुझूद है then you have to actually activate your GPU और बहुत ज़्यादा लोगों के पास GPU की capacity जो है वो नहीं होती तो कोई मसला नहीं है आप GPU के बगार भी इसे use कर सकते है हम basic examples को देखेंगे कि किस तरीके से हमारे पास neural network जो है वो TensorFlow को use करके हम बना सकते है दूसरा काम है जब आपने neural network बनाने तो obviously हमने dataset को load करना है जैसे supervised machine learning के अंदर हमने dataset को load किया थै इसे तरीके से हम neural network को बनाते वकर tensorflow के अंदर भी dataset को load करेंगे C-Bone की library आपने देखी थी आपने tensorflow की library देखनी है अब और इससे पहले आपने कुछ और भी libraries देखी जैसे circuit learn है हर library के अंदर कुछ exemplary dataset मुशूद होती है ठीक है तो हमने क्या करना है उन example के dataset को उठा के उस पहले एप neural network बनाने and then we will proceed further with the advanced level architecture of neural network ठीक है यहां तक आपको clear हो गया होगा load the dataset अब dataset load कर लिया अब dataset को load करने के बाद आपके पास कुछ pre-processing के steps है जैसे कि data pre-process आप करते है तो जब भी neural network को आपने load करना है तो आप से मेरी request यह है कि आप pre-processing data की ज़रूर करें जिसमें missing values को remove करना, outliers को remove करना, scaling करना या encoding करना wherever these steps are necessary, please do these steps ठीक है जब आप इन steps को perform करते हैं तो क्या होता है आपका जो architecture है, neural network का वो बहुत ही जबर्दस तरीके से आपके सामने बन के आ जाएगा and later on, आप क्या कर सकते हैं after that, pre-processing of the data set आप क्या कर सकते हैं, select कर लेंगे features and target, वो ही x and y तो 4 steps तो आपको पहले से पता हैं और आपको पता है किस तरीके से आप इन 4 steps को perform करते हैं अभी तक फिर इसके बाद अगर देखें तो 5th step आपका क्या है splitting the data set, आप क्या करते हैं, data को divide करते हैं, two sets पहला training data और दूसरा testing data, यानि कि x y में divide करने के बाद, आपने data को 80-20, 70-30 या whatever the ratio is, आपने उसमें divide कर लेना, जब divide हो गया, इतना काम भी आपको पता है फिर आप क्या करते थे, standardized करते थे data को, यानि कि features को scale करते थे, using different methods like min max scalar या some other scalars तो आप उनकी scaling भी यहाँ पे कर सकते हैं, आप ये छटा step pre-processing में भी कर सकते हैं, लेकिन सिरफ features की standardization और scaling के उपर भी ये step जो है वो लेके आ सकते हैं, 6 step हमारे पास total होगे, अब चलते हैं step number 7 पे, आपने क्या करना है neural network के model को पहले build करना है, जैसे हम scikit learn के अंदर, for example, 6 step तक सारे के सारे steps scikit learn के अंदर भी अब हमने क्या करना है, हमने neural network के model को build करना है और build करने के लिए हम क्या करेंगे, हम basically, इस model को बनाएंगे, sequence को बनाएंगे, जैसे input layer बनाएंगे, output layer बनाएंगे, और उसके अंदर कुछ hidden layers बनाएंगे, जैसे हमने multi-layer perceptron की, जो हमने structure देखिए थी, उसके हिसाब से हम अपना neural network जो है, उसे design करने वाले है, something like this, ठीक है, हम पहले input layer बनाएंगे, फिर hidden layers बनाएंगे, फिर output layer बनाएंगे, ठीक है, तो multi-layer perceptron इस तरीके से बनेगा, input layer, hidden layer and output layer, और जैसा कि मैंने आपको पिछले lecture के अंदर भी बताया था, कि जब हम hidden layers, input layers and output layers की बात करते हैं, then we also talk about many other steps, जिसमें activation function भी आएगा, and then there are many other steps as well, जिनको हम इंशाला इसमें काम में लेके आएंगे, so, पहली चीज, sequential model हमने बनाना है, यानि कि sequence बनानी है, input layer, hidden layers and output layers, ठीक है, और हर एक चीज को linearly stack करना है, ठीक है, linear stacking करनी है, जैसे मैंने आपको बताया, हर neuron को या nodes को हमने linearly stack करना है, ठीक है, फिर हमने hidden layers को add करना है, activation function होगा, for non-linear processing data, then हमने output layer को add करना है, using some kind of sigmoid or relu function, तो activation function की बात हम बात में करेंगे, but for now, हमने hidden layers को add करना होता है, फिर हम क्या करेंगे, step number 8 के अंदर, हम compile करेंगे model को, और model को compile करने के लिए आपको एक loss function ले के आना पड़ता है, ठीक है, और आपको basically, एक metric ले के आना पड़ता है, जिससे आप उसकी accuracy, या कोई भी mean squared error, या some other things, आप उनको check करते हैं, कि क्या हमारी हर iteration के बाद, iteration का लफज आपको समझ आ रहा होगा, नहीं आ रहा हो तो प्लीज पिछला lecture देख ले, आपकी हर iteration, backward, forward propagation and back propagation के बाद, जो भी accuracy के अंदर बदलाव आ रहा है, यानि के weights and biases जो change हो रहे हैं, वो किसी भी एक matrix की base पे हम measure करते हैं, और जो true to predict data हमारे पास जो loss function होता है, वो predict करता है, कि आपका जो loss है, वो कितना है, ठीक है, सो हम क्या करते हैं, हमारे पास basically, एक loss function होता है, और एक हमारे पास optimizer होता है, optimizer क्या करता है, यह basically guess करता है, कि weights को कैसे set करूँ, यह जो loss function है, यह कम हो जाए, यानि कि जो loss है, हमारा कम हो जाए, accuracy increase कर जाए, तो basically optimizer क्या करता है, चीजों को optimize करता है, और इसमें Adam optimizer एक अच्छा खासा मशूरे जमना optimizer है, जिसको हम utilize भी करेंगे और देखेंगे भी, ठीक है, इसके इलावा, loss function के लिए अगर आप देखें, तो binary cross entropy बहुत जादा use होता है, binary classification के लिए और एक metric use होता है, तो हमारे पास कोई भी एक optimizer होगा, loss function होगा, और कोई एक matrix होगा है, तीन चीजें हमारे पास ऐसी होगे, जिसके through हम देखेंगे, कि हमारा model compile हो रहा है, यहाँ पर हमने model को build करना है, यहाँ पर उसको compile करना है, कि जब हमारा model build हो जाए, then we can run these three things, जिसमें optimizer है, loss function, and then हमारे पास कोई भी एक metric है, यह तीन चीजें याद रखिएगा, ठीक है, then step number nine क्या है, हमने train करना model को, train the model using the training data, we specify the number of epochs, epochs क्या है, जब भी आपके पास epochs का लफज आएगा, it means आपने कितनी iterations को run करना है, over the entire data set, यानि कि शुरू से लेके end तक जाना, और फिर back propagation करना, एक iteration है, दो iteration, फिर जाना आगे और फिर वापिस आना तीन iteration, फिर जाना आगे और फिर वापिस आना चार iteration, वो कितनी दफ़ा आपने forward and back propagation करनी है, to optimize the model, उसको हम बोलते हैं, epochs, epochs, ठीक है, यह iterations होती हैं basically, यह लफज नहीं भूलना चाहिए आपको, फिर आप क्या करते हैं, and the batch size, batch size क्या होता है, यह भी एक important term है, number of samples per gradient update, यानि कि कितना आपने number of samples को, हर दफ़ा में update करना है, ठीक है, इसको batch size बोलते हैं, तो हमने क्या करना है, epochs और batch sizes को भी mind में रखना है, यह हो गया हमारा step number nine, जब model train हो गया, obviously हम क्या करते हैं, हम model को evaluate करते हैं, और evaluation के लिए हम model के लिए क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, हम access करेंगे, कि performance क्या है data set की on the model, to test the data, जो हमारे पास already data है, हम उसके उपर इसको run करके देखेंगे, और देखेंगे कि हमारे पास जो model ने कुछ predict किया है, how can we actually see that in real world, और model को train करने के बाद, हम उसको किस तरीके से accuracy की तरफ लेके जा सकते हैं, and how we can actually evaluate using different metrics, metrics वही रहने हैं, जो हमने पहले भी use किया है, और आज हम model को जब develop करेंगे, in that model we will see, inshallah, many things, जो tensorflow के अंदर हम utilize करने वाले हैं, right जी, यहां तक आपको clear हो गया, अगर clear है तो please write down in the chat session, और अगर आपको clear नहीं है, if you have any question, let me know in the comment section, अब एक चीज़ याद रखें, यह जो 10 step है, यह 10 के 10 steps बहुत ही important है, और इन 10 steps को हम use करते हैं, whenever we create a neural network, ठीक है, और इन्शाला अभी उसको हम बना के भी देखने वाले हैं, मैं सिरफ आपको एक final revision देदू, कि यह 10 step कौन कौन से हैं, तो सबसे पहला काम आपका वो ही, कि आपने tensorflow के install कर लिए, यह एक ही दफा करेंगे, फिर आपके पास दूसरा step है data को लोड करना, तीसरा step है data को pre-process करना, चोथा step है X and Y को change करना, यानिके extract करना, पांच्वा step है split the data set into training and testing data set, छटा step है standardizing the features, या minimax scaling the features, या standard scaling the feature, साथवा step है building the neural network, आथवा step है compiling the model, नवा step है training the model and then the 10th one is evaluating the model, यह 10 steps को हम use करके एक model को बनाने वाले हैं, और आप देखेंगे के Python के अंदर using TensorFlow हम इस model को प्रेट करेंगे and then when we will go towards PyTorch or some other libraries, then we will use PyTorch or other libraries to build this neural network, but for now we will use TensorFlow और आपको एक और example में में दिखाँँगा जिसके अंदर हम psychic learn को भी use करके एक neural network को design कर सकते हैं, but पहले हम TensorFlow को देखने वाले हैं, ठीक है जी, यहां तक clear हो गया,